Hello friends, today we are discuss about next crop of crop improvement technology. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी क्रॉप है ओट या जई। तो सबसे पहले देखते हैं इसका बॉटनिकल क्लासिफिकेशन। तो इसका बॉटनिकल नेम एविना सटाइवा है, फैमिली ग्रेमिनी है, क्रोमोसोम नंबर इसमें टू वन बराबर बयालीस पाए जाते हैं जो हेक्साप्लोइड है। origin इसका एशिया माइनर है। नेक्स्ट हेडिंग है स्पीसीज। तो पहली स्पीसीज है एविना फटुआ, ये हेक्साप्लोइड किस्म है जिसमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर बयालीस पाए जाते हैं। एविना स्ट्रेलिस। नेक्स्ट है एविना विरिविस, ये डिप्लॉइड किस्म है जिसमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर चौदह पाए जाते हैं। नेक्स्ट है एविना स्टिगोसा, ये टेट्राप्लोइड किस्म है जिसमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर अट्ठाईस पाए जाते हैं। ओट की मुख्यतः उन्नीस स्पीसीज पाई जाती है जिनमें से तीन डिप्लॉइड है जिनमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर चौदह पाए जाते हैं, पाँच टेट्राप्लोइड है जिनमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर अट्ठाईस पाए जाते हैं और चार हेक्साप्लोइड है जिनमें क्रोमोसोम नंबर टू वन बराबर बयालीस पाए जाते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है floral biology. तो सबसे पहले देखते हैं इसका इनफ्लोरोसेंस। तो इसका जो इनफ्लोरोसेंस होता है वो पेनिकल कहलाता है जो ग्रुप ऑफ स्पाइकलेट्स है। इसके पेनिकल में बीस से पचास तक स्पाइकलेट्स पाए जाते हैं और एक स्पाइकलेट्स में चार फ्लोरेट होते हैं जिनमें थर्ड और फोर्थ जो स्पाइकलेट होता है वो स्टाइल होता है और ये स्पाइकलेट्स दो ग्लूम्स द्वारा कवर रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फ्लावर। तो इसका फ्लावर परफेक्ट एंड जाइगोमॉर्फिक होता है। नेक्स्ट पॉइंट है ग्लूम्स। तो ये दो की संख्या में पाए जाते हैं जो आउटर ब्रैक्ट्स में होते हैं। नेक्स्ट है लेमना। तो ये वाइट, येलो या ग्रे और रेड कलर के होते हैं। ये क्या काम करते हैं? ये कैरियोप्सिस को प्रोटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है पेलिया। ये अपोजिट साइड में पाया जाता है लेमना के, ये भी कैरियोप्सिस को प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है एंड्रोशियम। तो इसमें थ्री स्टेमन्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है गाइनोशियम। तो इसमें जो ओवेरी पाई जाती है उसमें बिफाइंड स्टिग्मा होती है और ओवेरी के अंदर ओव्यूल्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एंथेसिस। तो ओट में एंथेसिस सुबह दस से शाम चार बजे के बीच में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है मोड ऑफ पॉलिनेशन। तो ओट सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है जिसमें क्रॉस पॉलिनेशन ज़ीरो पॉइंट फाइव से वन परसेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रूट टाइप। तो ओट का जो फ्रूट का टाइप होता है वो कैरियोप्सिस कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है इमास्कुलेशन एंड पॉलिनेशन। तो इसमें हैंड इमास्कुलेशन कर सकते हैं और इमास्कुलेशन के जस्ट अगले दिन इसमें पॉलिनेशन किया जाता है। अब देखते हैं floral biology से रिलेटेड डायग्राम्स। सबसे पहला ये जो डायग्राम है ये इनफ्लोरोसेंस का है जो पेनिकल कहलाता है। ये स्पाइकलेट्स एंड फ्लोरेट के डायग्राम है जिसमें glumes, palea, anthers, pistil, style floret, lamina, ovum आदि पार्ट्स दे रखे हैं। ये ओपन स्पाइकलेट्स का डायग्राम है जिसमें ovum, anther, palea, second floret, glumes, pedicel, pistil, lamina आदि पार्ट्स दे रखे हैं। ये स्पाइकलेट्स का डायग्राम है जिसमें फर्स्ट और सेकंड फर्टाइल होता है और थर्ड और फोर्थ वाला स्टाइल होता है। ये ओवेरी का डायग्राम है जिसमें bifid stigma, style, symmetric hairs और ओवेरी आदि पार्ट दे रखे हैं। ये एंड्रोशियम का डायग्राम है जिसमें एंथर दिखाई दे रहे हैं।
इसमें थ्री स्टेमन्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है breeding objects. तो सबसे पहला जो ब्रीडिंग ऑब्जेक्ट है वो है ब्रीडिंग फॉर हाई यील्ड। तो यील्ड को कैसे बढ़ा सकते हैं? सौ दानों के भार को बढ़ाकर, प्रति प्लांट पेनिकल की संख्या को बढ़ाकर और पर पेनिकल स्पाइकलेट्स की संख्या को बढ़ाकर और स्पाइकलेट्स के साइज को इंक्रीज करके। नेक्स्ट पॉइंट है breeding for quality. Next point है ब्रीडिंग फॉर अर्ली मैच्योरिटी। तो जितनी जल्दी फसल पकेगी उतनी ज़्यादा साल में फसलें ले सकते हैं। नेक्स्ट ब्रीडिंग ऑब्जेक्ट है रेजिस्टेंट टू डिजीज। नेक्स्ट है resistant to insect pest, resistant to biotic and abiotic stress. ये इसके मेन ऑब्जेक्ट हो गए। नेक्स्ट हेडिंग है ब्रीडिंग मेथड। तो सबसे पहला जो ब्रीडिंग मेथड यूज होता है ओट में वो है इंट्रोडक्शन, फिर selection, mutation breeding, hybridization. Hybridization में inter intraspecific hybridization, pedigree method, back cross, bulk method, mass selection, इनका यूज हाइब्रिडाइजेशन में किया जाता है। नेक्स्ट जो ब्रीडिंग मेथड है वो है पॉपुलेशन इंप्रूवमेंट। तो इसमें दो मेथड यूज करते हैं, रिकरेंट सिलेक्शन और मेल सर्टिलिटी। और जो लास्ट ब्रीडिंग मेथड है वो है हेटेरोसिस ब्रीडिंग। अब देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो जई के छिलके से परफ्यूरल तैयार किया जाता है, जिसका उपयोग वनस्पतिक तेल और अन्य तेल को साफ करने में किया जाता है। इसकी हरी पत्तियों में 10 से 12 परसेंट क्रूड प्रोटीन पाया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।